वंदे मातरम साथियों, जय हिंद। भारत में सबसे ज्यादा मौतों का आंकड़ा देखें तो रोड एक्सीडेंट से होने वाली मौतें हैं, जिनमें अगर हम पर डे देखें 2022 के आंकड़ों के अनुसार तो 462 मौतें पर डे होती हैं। यानी पूरे साल का आंकड़ा हम लोग देखें तो 1,68,000 से भी ज्यादा मौत हर साल होती है। इस बीच दोस्तों एक एक्सीडेंट की दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है पुणे से। एक Porsche गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ या Porsche गाड़ी से एक एक्सीडेंट हुआ, जिस एक्सीडेंट को आपने कहीं ना कहीं खबरों में जरूर देखा होगा। वही खबर मैं आप लोगों को पूरी बताने वाला हूं। ये एक्सीडेंट कैसे हुआ, अब इसमें जो है रिसेंट में क्या चल रहा है। तो प्यारे साथियों, एक पुणे के बहुत बड़े बिल्डर हैं विशाल अग्रवाल, उनका एक बेटा है जिसकी उम्र 17 साल 8 महीने है, जिसका नाम है वेदांत अग्रवाल। ये 12th की क्लास में पास हुआ। इसने 12th का एग्जाम जो है क्वालिफाई किया, जिसके बाद इसने खुशी में पार्टी रखी। पार्टी भी एक क्लब में रखी और अपने यार दोस्तों के साथ ये क्लब में पहुंचता है। रात में क्लब में पहुंचता है और ये पार्टी में लगभग 90 मिनट में 48,000 रुपए की जो है वो खर्चा करता है और इसमें शराब भी शामिल थी। ये अपने दोस्तों के साथ अपनी गाड़ी Porsche गाड़ी में गया हुआ था। ओवर इसने स्पीड में गाड़ी को चलाया क्योंकि इसने ओवर ड्रिंक भी कर रखी थी, शराब पी हुई थी। बताया जा रहा है कि 240 से भी अधिक इसकी स्पीड थी गाड़ी की और इसने दो लोगों को कुचल दिया। वो दो लोग कौन थे मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर फोटो में। दोस्तों, एक अश्वनी और दूसरे अनीश। ये दोनों प्रोफेशन से अगर हम लोग देखें तो ये IT engineer थे, काफी होनहार और बहुत अच्छे निपुण अपनी पढ़ाई को लेकर थे। इनके घर वाले भी बहुत खुश थे कि हमारे बच्चे नौकरी कर रहे हैं, लेकिन ऐसी खबर सुनकर के घर वालों को भी बहुत दिल दुखा, बहुत परेशानी हुई उन्हें भी। लेकिन क्या इन पर रोकथाम होनी चाहिए एक्सीडेंट पर, ये क्या सिचुएशन थी पूरी, इसको समझना आप। इनकी जो उम्र थी दोनों की, ये 24 साल की उम्र बताई जा रही है। इन दोनों की 24 साल की उम्र थी, दोनों दोस्त थे। जब एक्सीडेंट हुआ तो एक्सीडेंट की घटना के बाद इस वेदांत अग्रवाल को गाड़ी से बाहर निकाला जाता है और जो वहां की पुणे की पब्लिक थी ये इनको पीटना शुरू कर देती है। पीटने के बाद पुलिस को बुलाया जाता है और इन्हें पुलिस को दे दिया जाता है। जब पुलिस को दिया गया, पुलिस इन्हें लेकर के कोर्ट पहुंची और इन पर अलग अलग गंभीर रूप से इसके ऊपर जो है वो धाराएं लगाई। जैसे एक धारा 279 लगाई, 279 रेसिंग ड्राइविंग को लेकर के, जब गाड़ी तेज चलाई जाती है तो ये धारा लगती है। दूसरी इसके ऊपर लगाई गई 304A, जो कि लापरवाही से किसी की मौत करना, अपनी गलती से किसी की मौत करना। तीसरी धारा लगाई गई 338, किसी को गंभीर चोट पहुंचाना। ऐसी धाराएं लगाई गई क्योंकि ये 17 साल की उम्र थी इसकी, 17 साल 8 महीने, तो इसको जो है वो जुवेनाइल कोर्ट में ले जाया गया, यानी कि जो नाबालिग अदालतें हैं उसमें ले जाया गया। जब इसे उस कोर्ट में ले जाया गया तो कोर्ट ने केवल इसे 15 घंटे के अंदर अंदर ही जमानत दे दी, केवल 15 घंटे में।
और जमानत के पीछे कुछ शर्तें रखी। वो शर्तें अगर आप सुनोगे तो आपको भी हंसी आएगी कि यार किसी की जान चली गई, कोई मर गया और कोर्ट जो है वो इस तरह की जो है सजा दे रहा है। पहली सजा ये थी कि इसको 300 वर्ड्स का यानी 300 शब्दों का एक ऐसे लिखना है जो कि भारत में रोड एक्सीडेंट हो रहे हैं उनको लेकर के कैसे बचा जाए, ये जो है लिखना है। चलिए, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, बहुत अच्छा काम किया। इसके बाद दूसरी जो इसको सजा दी गई या दूसरी जो बात कही गई है कोर्ट के द्वारा, वो कहा गया है कि इसे 15 दिन के लिए पुणे जो ट्रैफिक पुलिस है उसके साथ काम करना होगा, यानी 15 दिन तक उनके साथ रहना होगा। तीसरा, डॉक्टर इनकी काउंसिल करेगा, भाई साहब इसकी उम्र जो है 17 साल है, कैसे सोच विचार रखता है, इतना जो है इसके केवल सजा मिली। जिसके बाद वहां के लोग भड़के, IT department भड़का, न्यूज वाले भी परेशान हुए कि भैया ये क्या चल रहा है, कोई व्यक्ति जो 17 साल का है और इस तरह से कोई करता है। सोच के चलिए कि पहली बात तो 18 साल से कम उम्र का कोई व्यक्ति गाड़ी या बाइक चलाने के लिए एलिजिबल नहीं होता है। यह इसकी उम्र 17 साल 8 महीने है, लगभग 4 महीने में ये नाबालिग से बालिग हो जाएगा। और इसी बीच इसके पास ना तो लाइसेंस था और ओवर स्पीड और शराब पी करके गाड़ी चला रहा था। लेकिन इसके पिताजी ने कहा हुआ था कि बेटा कोई जरूरत नहीं है लाइसेंस की, मैं हूं ना, मैं देख लूंगा सब कुछ, तू चलाए जा गाड़ी, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जैसे ही ये नाबालिग अदालत ने ये फैसला सुनाया, उसके बाद पुलिस का कहना था कि एज ए अडल्ट हम लोग ट्राई करेंगे और इस केस को सेशन कोर्ट में लेकर के जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही हुआ, कोई दिक्कत नहीं हुई। ये कोर्ट ने जो है आगे बढ़ाया मामला और सभी लोग अपना आगे बढ़े। तो ये जो पूरा का पूरा केस था ये क्राइम ब्रांच पुणे के पास चला गया। क्राइम ब्रांच ने आगे बढ़ाया और आगे बढ़ाने के बाद प्यारे साथियों इसे सेशन कोर्ट लेकर के गए। अब सेशन कोर्ट ने क्या कहा मैं आपको बता देता हूं ये सारी की सारी घटनाएं। प्यारे साथियों, सेशन कोर्ट ने वेदांत की जो बेल है वो रद्द कर दी। जो उसने नाबालिग अदालत ने जो उसे बेल दे दी थी वो बेल रद्द कर दी और इसे 5 दिन के लिए जो है या 5 जून तक के लिए इसे ऑब्जर्वेशन के लिए भेजा गया। ऑब्जर्वेशन क्या है आप लोग थोड़ा समझना। ऑब्जर्वेशन में इसको रखा जाएगा। ऑब्जर्वेशन होम होता है जो नाबालिगों को रखा जाता है, उनके चाल चलन को देखा जाता है, उनको समझाया जाता है किस तरीके से जो है इनकी सोच विचार है, ये सारी चीजें रखी जाती हैं। हालांकि वहां पर जो व्यवहार होता है नाबालिग बच्चों के साथ वो बड़ा ही अच्छा कुशल व्यवहार होता है, वहां लगता ही नहीं कि ये कस्टडी में है या जेल में है, क्योंकि इसके फादर भी इंक्लूड थे। भाई किसी भी बच्चे को अगर बिगाड़ना है तो वो मोस्टली उसके माता पिता के हाथ में होता है। अगर वो लोग चाहें तो कुछ हद तक उसे रोक सकते हैं। गाड़ी देने की क्या जरूरत थी, वो भी स्पोर्ट्स गाड़ी, लगभग इस गाड़ी की कीमत देखें तो 1.5 से 2 करोड़ रुपए है और ये एकदम स्पोर्ट्स गाड़ी है, पैर को रखते ही एक्सीलेटर पे स्पीड एकदम बहुत स्पीड से जाती है, तो लगभग स्पीड भी 250 थी और इन जो बेकसूर लोग हैं इनको कुचल दिया इसने।
इन दोनों को। इसके बाद प्यारे साथियों यहां पर देखो ये दिखाया जा रहा है, एक 30 या 33 सेकंड की एक वीडियो है, आप लोग सर्च करेंगे तो यूट्यूब पे मिल जाएगी। कॉपीराइट के कारण मैंने ये वीडियो नहीं लगाई है। इस वीडियो में क्या है, ये शराब की कम से कम 8-10 बोतलें और ग्लास रखे हुए हैं और ये लोग शराब पी रहे हैं। शराब पीने के बाद 48,000 रुपए खर्च करने के बाद ये अपना निकलते हैं और एक्सीडेंट करके फरार हो जाते हैं। क्योंकि इसके पिताजी का भी हाथ था इसमें। क्यों हाथ था? क्योंकि इसके पिता ने पुलिस को जो है हेल्प करने की बजाय उनको बेवकूफ बनाने की कोशिश की। तो इस बीच इसके पिताजी को भी 5 दिन के लिए जो है वो कस्टडी में ले जाया गया है। साथ ही साथ जो क्लब था उसके भी मालिक को उठाया गया। 2 क्लब थे, उन दोनों क्लब के मालिकों को उठाया गया। टोटली 5 लोगों को जो है वो अरेस्ट कर लिया गया है। क्लब की भी कहीं ना कहीं गलती थी दोस्तों, ये पैसे के लिए जो है किसी भी समय किसी भी व्यक्ति को जो है शराब देने के लिए तैयार हो जाते हैं, जबकि नाबालिग को तो शराब भी नहीं देनी चाहिए। साथ ही साथ रात के 12 बजे 11 बजे शराब पिलाना ये भी ठीक नहीं है। इस तरीके की जो है हरकतें वो क्लब के मालिकों के द्वारा भी या क्लब के लोगों के द्वारा भी की गई। तो इस स्थिति में आप देखो, सबसे लास्ट में मैं आता हूं कि अगर ये व्यक्ति, इसको अगर सजा भी दी जाती है, सेशन कोर्ट हो या फिर कोई सा भी कोर्ट हो, इसको अगर नाबालिग मान करके सजा दी जाती है तो मैक्सिमम इसे 2 साल की सजा होगी। और अगर प्यारे साथियों इसे बालिग मान करके, एडल्ट मान करके सजा होती है तो बिल्कुल ठीक रहेगा। मेरे हिसाब से इसे एडल्ट मान करके सजा होनी चाहिए, क्योंकि 17 साल 8 महीने इसकी उम्र है, तो 4 महीने में ही ऐसा क्या होता है कि बालिग नाबालिग है। इसके ऊपर पूरी टीम बैठे और सही से डिसाइड करे कि क्या करना चाहिए, क्योंकि इससे आने वाले जो लोग हैं वो भी थोड़े से सही ढंग में आएंगे। क्योंकि आजकल ना, मैं भी अगर रास्ते पे या रोड पे जाता हूं, चलो आप रोड पे नहीं भी जाते हैं तो आप लोग आजकल मोबाइल वगैरह में देखते होंगे कि कुछ लोग इतने स्टंट करते हैं रोड पर, छपरी टाइप के जो लोग होते हैं, स्पोर्ट्स बाइक ले ली और उनको भगाना, आगे से उठाना, पीछे से उठाना। चलिए ये लोग तो नहीं मरते इस तरीके से, मैंने देखा नहीं कि 1000 में से कोई एक मर गया तो कह नहीं सकता। ऐसे लोग दूसरे जो आम नागरिक हैं या आसान मतलब एक तरीके से भाषा में कहूं तो जो जिनकी कोई भी गलती नहीं होती है उन लोगों को ये मार लेते हैं, जिनकी कोई गलती नहीं होती है। एक्सीडेंट करते हैं, सामने वाला ऑन स्पॉट खत्म हो जाता है, उसके चोट लग जाती है। लेकिन इन छपरियों को केवल वीडियोस बनाने के लिए या दिखाने के लिए इस तरह की हरकतें ये लोग करते हैं। तो इन पर भी जो है नकेल कसनी चाहिए दोस्तों। मुझे बड़ा बुरा लगता है जब ऐसी वीडियोस मेरे सामने आती है, मुझे बिल्कुल भी अच्छा कभी नहीं लगता है। अगर इसके पिताजी की जो विशाल अग्रवाल हैं, उनकी भी हम नेट वर्थ देखें तो अमीर लोगों में शामिल हैं, 602 करोड़ के आसपास इनका नेट वर्थ है दोस्तों। और इनके दादाजी भी बहुत बड़े बिल्डर हैं। इनके दादाजी के बताए जा रहे हैं कि छोटा राजन से जो है कनेक्शन थे, पहले किसी से दुश्मनी हो गई थी इनके दादाजी की, तो इनके जो दादाजी हैं विशाल, इसके वेदांत अग्रवाल के, उनकी दोस्ती थी छोटा राजन से, उन्होंने सुपारी दी थी एक बिल्डर को। हालांकि आप लोग जानते होंगे आसपास आपका कोई बिल्डर होगा तो उनकी पुलिस नेताओं से ज्यादा जो है अच्छे संबंध रहते हैं, क्योंकि इनका काम मोस्टली ऐसा ही रहता है, भाग दौड़ का, और इस तरह का काम होता है कि किसी की जमीन के अगर गलत तरीके से, मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप लोग समझ रहे होंगे, ज्यादा नहीं कह सकता। चलिए प्यारे साथियों, आज की ये वीडियो थी, मुझे बड़ा बुरा लगा ये खबर देख करके, मैंने पूरी खबर आपको ये समझा दी है, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, thank you very much. इस वीडियो को शेयर कर देना, ये थोड़ी सी दिल दहला देने वाली खबर है। इन दोनों को देख करके, अश्वनी और अनीश को देख करके कहीं ना कहीं मुझे बड़ा दुख हुआ। और सच बता रहा हूं, जब मैं इस कहानी को तैयार कर रहा था, जब मैं इनके बारे में पढ़ रहा था, समझ रहा था कि ऐसे इनके माता पिता ने इनको कितनी उम्मीद से भेजा, तो मेरी आंखों में भी आंसू थे और मेरे को बिल्कुल भी इस कहानी को सुनाने का मन नहीं कर रहा था। लेकिन क्योंकि साथियों हम सबको जागरूक होना चाहिए, ऐसे लोग अगर कहीं भी आपको दिखाई देते हैं जो ओवर स्पीड में चला रहे हैं, शराब पी के चला रहे हैं, उनको रोकना चाहिए और उनके ऊपर पुलिस कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि ये से शरीफ लोगों को भी जो है अपने शिकार बना लेते हैं। साथियों आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।